आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप किस प्रकार अपने स्मार्टफोन के अंदर अगर कॉल ड्रोप की प्रोब्लम है, कॉल कट कट के आ रही है, कॉल लग नहीं रही है तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको इस परिसानी का समाधान बताने वाला हूँ तो आप मारी ये वीडियो को कम्प्लीटली जरूर देखें दोस्तों अगर आपको भी कोल एंडिंग के समश्चा देखने को मिल रही है तो आपको ये वीडियो कम्प्लीटली जरूर देखने चीए आज की इस वीडियो के अंदर आपको काफी कुछ नहीं सीखने को मिलेगा काफी कुछ नहीं जानने को मिलेगा तो प्लीज आप मारी ये वीडियो को कम्प्लीटली जरूर देखें इस वीडियो के अंदर आपको काफी कुछ नहीं स्टैप्स बताने वाला हूँ, काफी कुछ नहीं तरीका बताने वाला हूँ तो आप मारी ये वीडियो को जरूर देखें और चैनल सब्सक्राइब जरूर करें इसके लिए दोस्तों, अगर आप अपने स्मार्टफोन की कोल इंडिंग प्रोब्लम का समादान जानना चाते हैं तो आपको अपने स्मार्टफोन पर सेटिंग आप्शन के अंदर जाना होगा setting का option आपके smartphone के अंदर जहां कहीं भी आ रहा हो आपको setting के option के अंदर चले जाना है अब आपको अपने setting के अंदर तो आप चले गए हैं लेकिन कुछ विएकते हूं कि जो goal ending के problem है वो क्यों हो रही है उसका क्या समाधान है वो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ दोस्तों अबर मैं आपके स्मार्टफोन के अंदर आप सेटिंग में चले गए लेकिन अगर आप सेटिंग में नहीं भी जाते हैं तो आपको अपने स्मार्टफोन के मोबाइल सेटिंग के अंदर जाना है Mobile Settings के अंदर जैसे ही आप Click करते हैं Click करने के बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पर यह Three Dot का Option नजर आ जाता है तो आपको इस Three Dot वाले Option पर Click कर लेना है Click करने के बाद दोस्तों एक Option आपके सामने यहाँ पर देखने को मिलता है इस settings का इस setting वाले option पर आपको click कर लेना है इसके बाद दोस्तों आपके smartphone के अंदर नीचे के और scroll down करना है और नीचे एक option हमें देखने को मिल जाता है Supplementary Services Supplementary Services पर हमें जाना है और यहाँ पर दोस्तों आपके सामने आपके दोनों ही सिमों की Supplementary Services आगई होगी इन दोनों में आपको क्या कर रहा है अगर एज़ा अपने स्मार्टफोन के अंदर call waiting का, call waiting का, call forwarding का अगर इन में से किसी भी option को अगर आपने इस में से, इस में से, इस में से तीनों में से अगर किसी भी option को activate कर रखा है तो आपको काफी जल्दी आपके स्मार्टफोन में कोई call लगाता है या आप किसी को call लगाते हैं तो आपको call waiting के समश्या call drop के समश्या call ending के समश्या देगने को मिलती है तो दोस्तों आप यहाँ से इन option को off कर लें तो बेटर रहेगा इसके बाद दोस्तों आपको अपको अपने स्मार्टफोन पर बेक आ जाना है और other call settings पर जाना है other call settings के अंदर अगर आपने यह option show call information को off कर रखा है तो भी आपको अपने स्मार्टफोन के अंदर यह समश्या ज्यादा देखने को मिलेगी तो आप इस show call information वाले option को off ना करें दोस्तों अगर ऐसा करते हैं तो आपको अपने स्मार्टफोन के अंदर call ending की समश्या देखने को मिलेगी इसके साथ दोस्तों आपको बेक आना है और अगर अपने स्मार्टफोन के अंदर वाइफ़े कॉलिंग का option को इस एक्टिवेट नहीं कर रहा है तो एक्टिवेट कर लीज़े क्योंकि काफी बार आपकी समश्या है उनका समाधन आपको वाइफ़े कॉलिंग करा देती है और दोस्तों जो step मैंने आपको बता है इन्हें step कर लागा कुछ रीज़न ऐसे भी हो सकते है कि जिस वेक्टि को आप कॉल लगा रहे है क्या पता वो वेक्टि सामने वाला वेक्टि किसी दूसरे वेक्टि से बात कर रहा हूँ तो अगर वो किसी से कॉल उपर कनेक्ट है किसी से बात कर रहा है तो आपके कॉल वेटिंग, कॉल फॉरवर्डिंग कॉल वेटिंग की समश्या, कॉल एंडिंग की समश्या कॉल ड्रॉप की समश्या आपको देखने को मिलेगी तो दोस्तों कुस्समे का वेट करिए अगर आप कुस्समे बाद भी कॉल लगाते हैं फिर भी आपकी कॉल कट कट कर जा रही है आपकी इस तंग से कॉल नहीं लग पा रही है यहाँ आपकी कॉल इंडिंग के समश्चा है स्विच और कॉ उन करें फिर देखे फिर बइगर आपको यही इस अमश्चा देखने को मिल रही है तो फिर आपको कुछ नहीं करना है अपने स्मार्ट पून में कोई समश्चा नहीं है जब भी कॉल लगे हैं ने से पूंच है कि अब यह आपको हमारे इफकोल नहीं लग रहा है तो आपको यह समश्या बता रहे हैं अगर दूसरे भी बताते हैं तो फिर आपके नहीं है वो उनकी ही समश्या है ठीक है ना दोस्तों तो आपको यह वीडियो कैसी लगी थेंक्यू वचिक इन दिस वीडियो